हाई फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं मुली की भाजी जो की बहुत ही टेस्टी होती है खाने में और सिंपल बहुत है अकसर हम मुली के पत्तों को फैंक देते हैं जादा तर लेकिन उसके बैनेफिट्स ने जानते हैं आपको पता है यह बहुत ही दो के वाश करके चौप कर लिया है फ्रेंड्स इनकी लीफ्स जो है हमारे थकान को दूर करने में सहाइता करती है हमारे इमेंटी बूस्ट करती है और आयरन केल्चियम वाइटेमन सी फोस्फरोस से बरपूर होती है और मूली जो है हमारे डैजेशन के लिए बहुत करती है तो देखा कितना फैदे है इसमें तो चलिए बनाते है रेस्पीस की यहां पर कड़ाई ले रही हूं मैं खुली और इसके अंदर हम लेंगे दो टेबल स्पून आराउंड मस्टर्ड ओल यानि सरसो का तेल अब फ्रेंट सरसो का तेल जो है हमें इसको पकाना है लो यह देखिए यहां पर ट्रांस्परेंट लग रहा है और यहां मैं ले रही हूं एक चमचा रहा हूं अजवाइन और हरीमिच अपने हिसाब से देख लीजिएगा जितना थीका पसंद करते हैं मुझे इस थीका तो मैंने यहां तीन मिर्शिय एड ली है और इसके साथ साथ और अजब करने के बाद हम इसमें अज़ करने मूली के पते नगे मूली और मूली के पते हम नगे मूली के यहां पर हम फ्लेम करेंगे मीडियम ड्ली से करेंगों से हरा का हरा हमें इस तरह से काले पन में नजर नहीं आना चाहिए क्योंकि इसका कलर जो है वो सारा निकल जाता है पकाने पे धकने के बार तो अब हम इसको ढगेंगे किस तरीके से पूरा नहीं हाफ कवर करेंगे यह देखिए यह देखिए आपको दिखाती हो इस तरह से हम इस आप एक से दो तीन मिनट बाद मैं दुवारा हिलाने के लिए इसको कोल रही हूँ और आप देख सकते हैं यहां मुलियों ने हलका सा पानी छोड़ दिया है तो जब आपके मुली की भाजी फलका सा पानी छोड़ने लग जाएगी तो इस टैम पे आपको फ्रेंट्स इसमें स इसके बाद यहां में हम लेंगे कश्मेरी लाल मिर्च यहां में आदा चमच ले रही हूँ और लेंगे थोड़ा सा गरम मसाला एक चुथाई चमच और हल्दी पॉडर एक चमच अगर ऑप्शनल है हल्दी पॉडर अगर आपको नहीं पसंद तो आप मत जालिएगा तो इस के बाद हम इसको अच्छे से सौटिड करेंगे यहां पर थोड़ा सा बाम में आमचूर पॉडर डाला है फ्रेंज एक चुथाई चमच अगर हलका सा तो कि इससे थोड़ा सा फ्लेवर इसका बहुत अच्छा हाजाता है खटा और अब इसको मिक्स करेंगे अच्छे से मिक् पकाना है जब तक थोड़ा सा अपना oil release करना शुरू करतेगा मूली को पकने में टाइम ने लगता है बहुत जल्दी पक जाते हैं तो फिर से हम इसको इसी तरह से half ढखेंगे और half छोड़ देंगे और इसके बाद अब आप देखेंगे तो यह देखें आपकी मूली की जो भाजी बिल्कुल रेडी है गी छोड़ चुकी है और अच्छे से पक चुकी है बहुत अच्छे तरीके से और इसको हम अच्छे से हिला के देखते हैं यह देखें बहुत इजी रेस्पी है बहुत ही health benefit रेस्पी है बहुत फायदे है इसके और खासकर weight loss में भी बहुत हेल्प करती है मुली की भाजी और इस तरह से हमने इसको हिला देना है और इसको चेक करना है के लिए आप चेक कर सकते हैं कोई भी एक पीस मुली का उठा के अगर वह प्रेस कर देके अगर वह प्रेस हो हो रह picnic आपकी मुली की भाजी की बिलकूल रेडी है , तो बोस आप सेर्व करेंग के और ईसके साथ दाल बहुत अच्छी लगती है अगर आप ट्राइ करेंगे तो मुझा जरूर बतायेगा if you like my recipe so please like my channel subscribe my channel and share this recipe with your family and friends till now bye bye